टाटा ग्रुप की होल्डिंग कंपनी टाटा संस अपनी रुख मोड़ रही है asset Monetisation पे। टाटा ग्रुप का जो होल्डिंग कंपनी टाटा संस जो है वो काफ़ी लिस्टेड कंपनीज को होल्ड करती हैं और हमने देखा है कि रिसेंटली TCS में जो ब्लॉक डील हुआ था जिसमें टाटा संस ने 0.65% स्टेक बेचा था और लगभग 9,300 करोड़ रेस किए थे। ये इसी you know policy का एक हिस्सा है जहां पर वो आगे जाके अपने पूरे एसेट्स को मोनेटाइज करेगी। टाटा संस अब नए मोड पे है जहां पर वो सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन में घुस रही हैं, बैटरी इसमें घुस रही हैं, ग्रीन एनर्जी में घुस रही हैं और इन सब के लिए उनको फंड्स रेज करने पड़ेंगे। आ, ये पहली बार है कि टाटा संस Monetisation का रूट ले रही है। इससे पहले जो था वो डेट के थ्रू लेती थी या फिर you know उनको उनके जो डिविडेंड्स मिलते हैं TCS से या या फिर अदर कंपनी से, उस उस कंपनीज को वो री इन्वेस्ट करती थी इन सारे सारे वेंचर्स पे जिसको इंक्यूबेट करती है। अब जो है ये इम्पॉर्टेंट है कि ये देखने के लिए कि टाटा संस किस कंपनीज़ को वो आगे ले जाएंगी। लगभग पचास हज़ार करोड़ से ज़्यादा उन्होंने इन्वेस्ट किया है अनलिस्टेड कंपनीज़ में, जो कि आजकल काफ़ी, आज के डेट में काफ़ी क्रिटिकल साइज़ के हो गए हैं। अगर आप इंफ्रा में देखेंगे तो टाटा रियल्टी है, टाटा हाउसिंग है और टाटा प्रोजेक्ट्स है। अगर आप टाटा प्ले को देखेंगे जिसने ऑलरेडी सेबी के पास कॉन्फिडेंशियल फाइलिंग कर कर चुकी है ये, और अभी वो सेबी से फाइनल अप्रूवल आना बाकी है इसके लिए। इसके अलावा जो है फाइनेंशियल सर्विसेज एक बड़ा वो है जहाँ पर टाटा ग्रुप ने बहुत इन्वेस्टमेंट किया है, जिस कैप, टाटा कैपिटल के थ्रू। टाटा कैपिटल के अंदर होम होम मॉर्गेज भी आता है, पर्सनल लोन्स भी आते हैं, अनसिक्योर्ड लोन्स भी आते हैं। इसके अलावा जो है फाइनेंशियल सर्विस में उसकी इंश्योरेंस कंपनीज हैं जो कि टाटा ए आई, टाटा आई ए आई जी, ये सारे कंपनीज हैं जो आगे जाके अच्छे एसेट अनलॉकिंग के लिए उम्मीदवार हैं। एक और कंपनी जो है टाटा डिजिटल है, जिसमें काफ़ी न्यू एज कंपनीज हैं जैसे कि टाटा वन एम जी है, क्योर फिट है या फिर क्रोमा है या फिर बिग बास्केट है। इस कंपनी में टाटा ने लगभग अठारह साढ़े अठारह हज़ार करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है इंक्यूबेट करने के लिए, और ये आगे जाके ये काफ़ी बड़ा you know value unlocking होगा जैसे ये कंपनी मेच्योर होगी और इस पर रेवेन्यूज इसके बढ़ेंगे। सो कि संक्षिप्त में कहें तो टाटा संस का अभी जो नया रुख है कि asset Monetisation करना, वो एक इम्पॉर्टेंट स्टेप है उसके लिए, क्योंकि आगे जाके ग्रुप ही जो ट्रेडिशनल कंपनीज में इन्वेस्ट करता था, जैसे कि you know Tata chemicals हो गया, जिस या टाटा कंज्यूमर हो गया या टाटा TCS हो गया, वहाँ से हट के ये ग्रुप अब नया पिवट कर रहा है, नए मोड पे जा रहा है, जहाँ पर वो नए बिजनेसेस में घुस रहा है, जिस जहाँ पर काफ़ी कैपिटल की ज़रूरत पड़ेगी और उसके लिए ये Monetisation स्ट्रैटेजी बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगी आगे जाके।